देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, हम सब के नेता, विश्व के लोकप्रिय नेता मान्यवर नरेंद्र भाई मोदी जी, हमारे देश ही नहीं दुनिया के सबसे बड़े राजनीतिक दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जगत प्रसाद नड्डा जी, हमारे सम्मानित नेतृत्व मंच पर और यहाँ उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रतिनिधिगण, भाइयों एवं बहनों, माननीय गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी ने जो प्रस्ताव के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत किया है, Bhajapa -Desh Ki Aasha और इंडी गठबंधन निराशा, हताशा, इसमें माननीय गृह मंत्री जी ने जिस ढंग से हम सबके सामने पूरे देश के राजनीतिक वस्तु स्थिति को, भारत के बढ़ते हुए विकास की गाथा को, संकल्पों को और इंडी गठबंधन की सत्ता लोलुपता, निराशा, हताशा और जो इनके नेताओं का डिप्रेशन जिसे कहा जाए, उसकी पूरी व्याख्या की है।
और यहां मैं इस बात के साथ अनुमोदन करना चाहता हूं, अनुमोदन के लिए आपके बीच में हूं कि जिन बातों का उल्लेख माननीय गृह मंत्री जी ने किया, हम सब मिलकर के कहे अब की बार, अब की बार, अब की बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार। मित्रों, कांग्रेस के नेतृत्व में इंडी गठबंधन और इंडी गठबंधन के लोगों का, नेताओं का, उनके चरित्र का, परिवारवाद का सारे विषय आपके सामने आए। आज जहां एक तरफ आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में, यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में देश विकसित भारत का संकल्प लेकर लगातार आगे बढ़ रहा है और विकसित भारत से अब हम इस देश को 2047 में विकसित भारत के साथ-साथ दुनिया के अंदर दिव्य भारत के रूप में देखेंगे। इसलिए दिव्य भारत के रूप में कि 22 जनवरी को जिस तरीके से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने रामलला के मंदिर का, परिसर का पूरे विश्व में एक संदेश देते हुए कि भारत किस तरीके से आदिकाल से अपने सांस्कृतिक विरासत को लेकर वसुधैव कुटुंबकम का मंत्र को लेकर प्राचीन सभ्यता के साथ आगे बढ़ा, बढ़ते हुए अपना नेतृत्व को, अपने संस्कृति को बनाए रखा है। एक तरफ जहां सत्ता लोलुपता के बल पर सत्ता के दुरुपयोग करने का और जिसकी चर्चा हमारे सामने आई कि इनके शासनकाल में कि किस तरीके से जमीन, आसमान, धरती, आकाश, पाताल सब जगह घोटाले ही घोटाले, पॉलिसी पैरालिसिस और सत्ता प्राप्त करने के बाद ऐसे दलों ने इस देश में, इस देश की जनता को खास करके, चाहे वो दलित हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे पिछड़े हो, उनके ऊपर मेहरबानी जताने का काम किया। सत्ता प्राप्त जनता कराती है, लेकिन सत्ता प्राप्त करने के बाद यह मेहरबानी का कार्य, एहसान जताने का काम कांग्रेस ने किया है। कोई भी कार्य उन्होंने देश के जनता के हितों को ध्यान में रख करके नहीं, बल्कि इस बात को ध्यान में रखते हुए कि हम उन पर बेबसी, लाचारी, गरीबी और इस तरीके से मेहरबानी का एक भार उसके ऊपर चढ़ा दे ताकि वो हमेशा उसी मेहरबानी के तले दबे हुए हमारा समर्थन करता रहे। लेकिन यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में वो मेहरबानी शब्द खत्म हो गया, वो एहसान का शब्द खत्म हो गया। कहा कि ये देश पुरुषार्थ के बल पर आगे बढ़ेगा, देश के 140 करोड़ जनता के पुरुषार्थ को लेकर 21वीं सदी का भारत विकसित भारत, दिव्य भारत बनेगा। और उस फैसले, चाहे वो नीतियों से संबंधित हो, कार्यक्रमों से संबंधित हो, विकासात्मक योजनाओं से संबंधित हो, पिछले 10 वर्षों में लगातार पूरा करते हुए लक्ष्य के तरफ बढ़ रहे हैं। इन 10 सालों में माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जहां पहले पांच साल में एक दलित परिवार का सदस्य देश का राष्ट्रपति बनता है, तो वहीं दूसरे पांच साल में पूर्वोदय से एक महिला जनजाति परिवार की सदस्य देश की राष्ट्रपति बनती है। आज वो अखबारों के माध्यम से राजनीति करने में बाज नहीं आते, अपने बयानों के माध्यम से इस बात का बार-बार कोशिश करते लोगों के बीच में कि हम ही एक हितैषी है जिन्होंने मेहरबानी और बेबसी लाचारी के साथ इस देश को सत्ता का दुरुपयोग करते हुए लगातार कोशिश किया, वो इस तरह का सवाल खड़ा करने का कोशिश करता है कि जहां देश के राष्ट्रपति, जनजाति महिला के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए एनडीए गठबंधन आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में कहता है कि हमने एक जनजाति महिला को राष्ट्रपति बनाने का प्रस्ताव दिया है, उसका सब मिलकर के समर्थन करें, तो यही कांग्रेस और इंडी गठबंधन के लोग उसके खिलाफ में कैंडिडेट खड़ा करते हैं और जनजाति महिला को हराने के लिए वोटिंग करते हैं। ये उनका चरित्र है। इस तरह के चरित्र को लेकर आज बयानों के माध्यम से दिग्भ्रमित करने का काम, जहां ऐसे पार्लियामेंट में, जॉइंट पार्लियामेंट में देश के महिला जन, जनजाति महिला राष्ट्रपति पूरे राष्ट्रपति भवन से कारवां लेकर सेंगोल के साथ नए पार्लियामेंट में प्रवेश करती है। यह जनजाति समुदाय का गौरव नहीं बल्कि पूरे देश का गौरव है। न्याय दंडिका के साथ राष्ट्रपति का संसद भवन में प्रवेश करना देश को एक नया संदेश के साथ समतामूलक समाज के रूप में, सशक्त भारत के रूप में, सशक्त श्रेष्ठ भारत के रूप में जोड़ता है। आज लगातार विकास योजनाओं के माध्यम से, चाहे वो जनजाति क्षेत्र में, आज जहां यूपीए के कालखंड में चौबीस हजार करोड़ का बजट होता था, आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी के शासन काल में एक लाख सत्रह हजार करोड़ का बजट का प्रावधान जनजाति क्षेत्रों और जनजाति के विकास के लिए किया जाता। इस समय बहुत ज्यादा नहीं कहते हुए मैं निश्चित रूप से कहूंगा, कल ही आपने प्रदर्शन में देखा, जो आपको वीडियो फुटेज के माध्यम से दिखाया गया कि कृषि क्षेत्र में किस तरीके से कार्य हो रहा है और किस तरीके से विभिन्न क्षेत्रों में भागीदारी सुनिश्चित करते हुए विकासात्मक कार्यक्रम आगे बढ़ रहे हैं। मैं आज जिन बातों का उल्लेख मैं समझता हूं कि समस्त कार्यकर्ताओं को माननीय गृह मंत्री जी का संदेश जन जन तक पहुंचाना चाहिए कि आइए हम सब मिलकर के फिर से कहें, अब की बार, अब की बार। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस प्रस्ताव का अनुमोदन करते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। बोली भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।